Hello everyone and welcome to study with Sunil. देखिए दोस्तों, जो मैंने reasoning का लास्ट वीडियो प्रोवाइड करवाया था उस पर आपका काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स आया है, तो उसको देखते हुए reasoning का जो नेक्स्ट पार्ट है उसको भी जल्दी आपके लिए लेकर आया हूँ। देखिए इस वीडियो में भी अपन reasoning के क्वेश्चन आंसर के बारे में ही बात करेंगे, तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। सभी क्वेश्चन आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ही तैयार किए गए हैं। देखिए आज का सेशन शुरू करते हैं। इसमें आपको औसत ज्ञात करना है, कुछ आपको संख्याएं दे रखी हैं, इसमें आपको इसका औसत है वो एवरेज ज्ञात करना है। देखिए एवरेज ज्ञात करने के लिए बिल्कुल एक सीधा साधा फॉर्मूला होता है। अगर आप पीटीटी, बीएसटीसी इनके एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपके पास टाइम की कोई कमी नहीं है, टाइम आपके पास यहाँ पर बहुत होता है। तो यहाँ पर आप इसका आराम से सीधा भी निकाल सकते हैं। जैसे 80 है तो 80 प्लस 96 है, प्लस 89 है, प्लस 98 है, प्लस ये पचपन और प्लस अड़तीस। बाद में सारी संख्याएं लिखकर देखिए एक दो तीन चार पाँच छः, छः संख्या तो छः का भाग दे दीजिए। जब आप इन सबको जोड़ेंगे तो इनका मान आएगा चार सौ छप्पन और छः का भाग दोगे तो इससे ही आएगा छः संतु बयालीस, तीन और बाद में छः छः छत्तीस, तो छिहत्तर आएगा। छिहत्तर आपको कौन से ऑप्शन में दे रखा है? फोर्थ ऑप्शन में दे रखा है, इसलिए ऑप्शन डी क्या हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्योंकि राशियों का योग बटा राशियों की संख्या, तो राशियां ये कितनी हैं? छः हैं, और सभी राशियों का योग यानी कि इन सभी का आप योग करोगे तो चार सौ छप्पन आएगा और छः का भाग दे दोगे तो उत्तर आ जाएगा आपका सेवेंटी सिक्स। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको देखा है, नीचे दी गई श्रृंखला अक्षरों और संख्याओं का अनुक्रम प्रयोग करती है, गलत संयोजन पहचानना आपको। बिल्कुल इजी क्वेश्चन है और इसी तरीके के क्वेश्चन है वो दो से तीन क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को जरूर मिलेंगे। देखिए गलत युग्म कौन सा है, गलत संयोजन कौन सा है वो आपको पहचानना है। तो आप जब इसको ध्यान से देखेंगे तो B A double four B U four five S R, B A double four B U four S, देखिए यहाँ पर ये फोर एस दे रखा है और पहले वाले में क्या दे रखा था, फोर फाइव दे रखा था। आगे वाले में भी देखो फोर फाइव दे रखा है और उससे आगे वाले में भी फोर फाइव दे रखा है। दूसरा जो ऑप्शन है उसमें फोर एस दे रखा है, जबकि होना क्या चाहिए था, फोर फाइव होना चाहिए था। तो ये गलत संयोजन है ऑप्शन सेकंड, और ऑप्शन सेकंड ही क्या हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बिल्कुल इजी क्वेश्चन था और यही आपको एग्जाम में इसी तरीके से पूछा जाता है। नेक्स्ट आपको देखा यदि एम बराबर तेरह और एम ए टी बराबर चौंतीस तो डब्ल्यू ए एक्स बराबर क्या होगा। देखिए एम बराबर तेरह कैसे हुआ, एम ए टी बराबर चौंतीस कैसे हुआ, ये आपको पता होगा तभी आप डब्ल्यू ए एक्स बराबर निकाल पाओगे। देखिए एम बराबर तेरह ऐसे हुआ कि एम का जो क्रमांक है अल्फ़ाबेट में वो कितने नंबर पर आता है, एम तेरह नंबर पर आता है। अब एम तेरह नंबर पर आता है, ए है वो एक नंबर पर आता है और टी ट्वेंटी यानी कि बीस नंबर पर आता है। तो तेरह और एक चौदह और चौदह और बीस कितने हो गए, चौंतीस हो गए। उसी तरीके से आपको डब्ल्यू ए एक्स का निकालना है तो डब्ल्यू कितने नंबर पर आता है, तेईस नंबर पर आता है, ए एक नंबर पर आता है और एक्स कितने नंबर पर आता है, चौबीस नंबर पर आता है। तो तेईस और एक चौबीस और चौबीस और चौबीस कितने हो गए, अड़तालीस हो गए, फोर्टी एट। फोर्टी एट आपको कौन से ऑप्शन में दे रखा है, ऑप्शन फर्स्ट में दे रखा है, इसलिए यही क्या हो जाएगा इसका आंसर हो जाएगा। कुछ नहीं करना आपको, एम बराबर तेरह दे रखा था, एम ए टी का मान कैसे है वो अपन ने निकाल दिया, उसी तरीके से डब्ल्यू एक्स का मान है वो अपन ने ज्ञात कर लिया और फोर्टी एट इनका योग हो गया। नीचे आपको दे रखा है चार पार्ट आपको दे रखे हैं और ठीक समान कौन सा एक नहीं है यह बताना है, यानी कि आपको ये एक सीरीज दे रखी है इस तरीके से उल्टी सीधी, जिसमें चाइना, शंघाई, ये नंबर वगैरह सारे दे रखे हैं, आपको बताना है। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं इसी तरीके से, तो कौन से में ये बिल्कुल अच्छी तरीके से मेल नहीं खाता ये आपको बताना है, यानी कि गलत युग्म कौन सा है वो आपको पहचानना है। यानी देखो यहाँ पर आपको लिखा हुआ है इकतीस जीरो एक एच यू वाई आई, यहाँ पर देखो इकतीस जीरो एक एच यू वाई आई नहीं है, यहाँ पर क्या है क्यू आई है, ठीक है। बिल्कुल एक छोटी सी एक ही मिस्टेक आपको मिलेगी पूरे में, तो आप इनको जब ध्यान से देखोगे तभी आप समझ पाओगे। ये एक संयोग है कि अपन ने देखा और स्टार्टिंग में अपन को मिल गया, वरना आपको चारों ऑप्शन देखने पड़ते। बस इसी तरीके से आप देखोगे तो इकतीस जीरो एक एच यू वाई आई, यहाँ पर भी देखो इकतीस जीरो एक एच यू वाई आई और नीचे और आओगे तो इकतीस जीरो एक एच यू वाई आई, यानी कि पूरा ऑप्शन आगे वाला सारा आपको सेम दे रखा है, केवल स्टार्टिंग में फर्स्ट ऑप्शन में ये इकतीस जीरो एक एच यू क्यू आई दे रखा है, तो ये क्यों नहीं होगा, यहाँ पर वाई होगा। आपको गलत युग में पहचानना था तो ऑप्शन फर्स्ट ही क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बिल्कुल दो से तीन क्वेश्चन आपको एग्जाम में ऐसे देखने को मिलेंगे जिसमें आपको कुछ भी नहीं करना है, केवल और केवल आपको देखना है और पहचानना है कि कौन सा है वो सही है और कौन सा गलत है। एक सवाल का जवाब देने के लिए आपको इस तरीके से लाइनें दे रखी है जिसमें P गुणा क्यू, P गुणा क्यू का मतलब है कि P है वो क्यू का भाई है। इसके अलावा P प्लस क्यू का मतलब है कि P क्यू की माँ है और P भाग क्यू का मतलब है P क्यू का पिता है। देखिए यहाँ पर P माइनस क्यू होगा क्योंकि यहाँ पर गुणा आ गया, यहाँ पर आगे प्लस दे रखा है, भाग दे रखा है, यहाँ पर माइनस नहीं है, इसलिए P माइनस क्यू का मतलब है P क्यू की बहन है। ये आपको एक मतलब समझने के लिए दे रखा है। लास्ट में पूछा है ए गुणा बी भाग सी, इसका मतलब क्या होगा? ए गुणा बी भाग सी का मतलब क्या होगा? देखिए ए गुणा बी, तो पहले देखो पी गुणा क्यू का मतलब क्या है, पी गुणा क्यू का मतलब क्या है, पी है वो क्यू का भाई है। देखिए ए गुणा बी यानी ए है वो बी का भाई होगा, तो ए है वो भाई होगा, किसका होगा, बी का होगा। तो ए के ऊपर अपन ने पॉजिटिव का चिन्ह लगा दिया और बी का भी अपन को पता नहीं है, इसलिए बी को ऐसे कैसा छोड़ दिया कि वो लड़की है या फिर लड़का है। आगे देखो बी भाग सी, देखो पी भाग क्यू, तो पी क्यू का पिता है, पी क्यू का पिता है, यहाँ पर बी भाग सी है, इसका मतलब बी है वो पिता है किसका, सी का। नीचे सी आ जाएगा और ऊपर तो बी आपको दे रखा है, अब वो पिता है ना बी, इसलिए यहाँ पर भी प्लस आ जाएगा। ठीक है, इस तरीके से ये बनेगा। देखिए थोड़ा सा मैं आपको यहाँ पर ऊपर बना देता हूँ, ये ए है, ये प्लस होगा, ये बी है, ये पिता होगा, ये किसका पिता होगा, सी का पिता होगा। अब सी के बारे में अपन को पता नहीं है कि सी लड़का है या फिर लड़की है, ये पता है कि ए और बी दोनों भाई है और बी है वो पिता है किसका, सी का। अब देखो सी एक लड़का है, कोई ज़रूरी नहीं है कि सी एक लड़का है, सी एक लड़की भी हो सकती है, क्योंकि क्वेश्चन के अनुसार अपन को पता नहीं है। ए और बी दोनों पुरुष हैं, हाँ बिल्कुल है, ए और बी दोनों भाई है, ए है वो बी का भाई है, इसका मतलब ए तो कन्फर्म है कि लड़का है, और बी है वो पिता है सी का, इसका मतलब बी है वो भी पुरुष है, ये भी कन्फर्म हो चुका है। तो ए और बी दोनों पुरुष हैं, बिल्कुल हैं। सी ए का बेटा है, सी है वो ए का बेटा है, जी नहीं। बी है वो सी का भाई है, जी नहीं, बी तो सी का पिता है। तो ये दोनों ऑप्शन भी गलत हो गई। ए और बी पुरुष है, ये ऑप्शन इसके अंतर्गत सही होगा। 85 लोगों के एक समूह में उनमें से 49 को टमाटर का सूप पसंद है, उनमें से 63 को मिक्स वेज सूप पसंद है और प्रत्येक व्यक्ति को दो में से कम से कम एक पेय पसंद है। कितने लोग ऐसे हैं जिनको दोनों सूप पसंद है? तो देखिए इसके लिए आपको एक थोड़ा सा वेन आरेख बनाना पड़ेगा। यहाँ पर आपको दे रखा है कि 85 लोगों का एक समूह है, तो ये 85 लोग हैं, बिल्कुल हैं। उनमें से 49 को टमाटर का सूप पसंद है, तो ये यहाँ पर ये 49 लोग ऐसे हैं जिनको टमाटर का सूप पसंद है। बाद में 63 ऐसे हैं जिनको मिक्स वेज सूप पसंद है, तो ये 63 ऐसे हैं जिनको ये मिक्स वेज सूप पसंद है। आगे देखो ये क्या कह रहा है, प्रत्येक व्यक्ति दो में से एक सूप ये पसंद करता है। कितने लोग ऐसे हैं जिनको दोनों पसंद? देखिए 49 और जो 63 आपको दे रखे हैं, 49 और 63 इनको जोड़ लो तो ये दो और दस रे ग्यारह, एक सौ बारह हो गया। अब ये 85 लोगों का समूह था ना, 112 में से 85 माइनस कर दो, 112 में से 85 माइनस करोगे तो आएगा 27। 27 लोग ऐसे होंगे जिनको ये दोनों सूप पसंद होंगे। 27 आपको ऑप्शन फर्स्ट में दे रखा है, इसलिए यही क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट दे रखा है कम बैक सून का मतलब है nine four three, soon here all को लिखा है 412 और कम ऑल को लिखा है 29। तब आपको हियर का कूट है वो ज्ञात करना है। देखिए इस तरीके का क्वेश्चन आप कोई भी एग्जाम दो जिसमें reasoning के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इस तरीके का क्वेश्चन वहाँ पर आपको 101% देखने को मिलता है। और ये क्वेश्चन बिल्कुल ईजी होते हैं अगर आप इनको अच्छी तरीके से करते हो तो। सबसे पहले आपको रफ पेज में ये लिख लेना है कि कम बैक सून बराबर 943। इसका कतई ये मतलब नहीं है कि कम का मतलब 9 है, बैक का मतलब 4 है और सून का मतलब 3, ये इसका मतलब नहीं है। हालांकि कम बैक सून है वो 943 में से ही है, लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि पहले वाले का पहला होगा, दूसरे वाले का दूसरा होगा, तीसरे वाले का तीसरा होगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये अपन करेंगे कॉमन निकाल कर। देखिए कम इसमें आपको दे रखा है और कम इसमें आपको दे रखा है, दोनों में सेम है ना, इसलिए इसमें और इसमें देखो क्या कॉमन है, 943 और 29, इनमें कौन सा कॉमन है, 9 कॉमन है। इसका मतलब कम का कूट क्या हो गया, 9 हो गया। ये आपको साइड में लिख लेना है कि कम का कूट क्या हो गया, 9 हो गया। उसके बाद देखो सून, तो सून आपको इसमें दे रखा है और सून आपको इसमें दे रखा है। इसका कूट तो है 943, इसका कूट है 412। अब 9 तो अपने पास में हो गया, 9 तो किसका है, 9 तो कम का है, सून का अपन को निकालना है, तो इनमें से 9 तो कैंसिल हो गया। इनमें देखो 4 और 3 है, तो इनमें से 4 है और 3 इसमें से है नहीं, कहने का मतलब 4 कॉमन है इनमें से और इनमें से, इसलिए 4 किसका कूट हो गया, फोर कूट हो गया सून का। अब यहाँ पर बचा बैक, तो यहाँ से नाइन निकल गया, फोर निकल गया, बचा क्या, थ्री बचा। इसका मतलब बैक का कूट क्या हो गया, थ्री हो गया। ठीक है, ये भी कंफर्म हो गया। आपको निकालना था हियर का कोट, तो यहाँ से देखो कम का कोट तो आ गया अपने पास, नाइन आ गया, सून का फोर आ गया, बैक का थ्री आ गया। यहाँ पर देखो all, A double L all है, यहाँ पर भी क्या है, ए डबल एल ऑल दे रखा है। यहाँ से नाइन तो पहले से ही आ गया, बचा क्या यहाँ पर दो बचा, इसका मतलब ओ एल, ऑल का कोट क्या हो गया, दो हो गया। अब बाकी बच गया हियर, तो हियर का कोट क्या हो जाएगा यहाँ पर वन हो जाएगा। ठीक है, ये वन आपको यहाँ पर दे रखा है, देखिए ये जो हियर है इसका कोट ये वन दे रखा है, ये वन इसका कोट हो जाएगा, क्योंकि फोर जो कोट है वो तो किसका हो गया, सून का हो गया, और ये टू जो कोट आपको दे रखा है ये ऑल का हो गया, बचा यहाँ पर वन, तो वन किसका हो गया, हियर का हो गया, और वन क्या हो जाएगा इसका आंसर हो जाएगा। ये रफ पेज में आप जब इसको एक तरीके से सामने लिखोगे, कम बैक सून, बाद में बराबर में नाइन फोर थ्री, उसके बाद में नीचे सून here all और बराबर लगा के फोर वन टू, नीचे कम ऑल बराबर लगा के टू नाइन, बाद में जिस जैसे जैसे आप कॉमन में निकालोगे तो लास्ट में आपका हियर बच जाएगा और उसका कोट आपको आराम से वन दिखाई दे जाएगा। नीचे दे रखा है किसी विशेष कूट भाषा में फाइंड का जो कूट है वो लॉस्ट है, गियर का जो कूट है वो मच है, तो उसी भाषा में ग्रिड का कूट क्या होगा। देखो यहाँ पर आपका ग्रिड दे रखा है, तो ग्रिड आपका कूट निकालने के लिए सबसे पहले तो आपको ये देखना पड़ेगा कि ग्रिड क्या पीछे वाले दोनों में शामिल है, तब तो आपको इनके नंबर लिखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। पीछे वाले दोनों में कैसे, फाइंड में और गियर में, इनमें शामिल है क्या। देखो जी आर आई डी, तो जी आपको यहाँ पर है, आर यहाँ पर है, आई यहाँ पर है और डी यहाँ पर है, बिल्कुल इन दोनों में शामिल है, इसलिए यहाँ का यहाँ से उठाकर नीचे रख दो, आपको इनके नंबर लिखने की ज़रूरत नहीं है। देखो यहाँ पर यह क्या लिखा है, जी लिखा है, जी का एम है तो यहाँ पर एम हो जाएगा, जी आर है, लास्ट में आर एन, लास्ट में क्या है, एच है, यहाँ पर एच हो जाएगा। जी आर आई डी, आई दो नंबर पर है, यहाँ पर दो नंबर पर ओ है, डी है वो चार नंबर पर है, डी यहाँ पर चार नंबर का कोड क्या है, टी है, तो एम एच ओ टी, तो ग्रिड का कोड क्या हो जाएगा, M H O T. M H O T आपको कौन से ऑप्शन में दे रखा है, सेकंड ऑप्शन में दे रखा है, यही क्या हो जाएगा इसका आंसर हो जाएगा। क्योंकि आपको ये जो लास्ट में पूछा है ना, अगर ये पीछे वाले में आपको ऐसे के साथ दे रखा है तब तो आपको वहीं इनका सीक्वेंस है जो क्रम है वो उठाकर रख देना है। अगर ये अलग ही होता, कोई दूसरा ही शब्द आपको दिया हुआ होता जो पहले वाले में शामिल नहीं होता, तब अपन कोई दूसरा नियम यहाँ पर यूज करते। आगे वाला क्वेश्चन देखो, टू फाइव बाद में दस सत्रह छब्बीस सैंतीस पचास और आगे आने आने वाली संख्या कौन सी होगी ये आपको बताना है। देखिए दो में पाँच, देन दो में अगर अपन तीन जोड़ेंगे तो पाँच आएगा, पाँच में अगर अपन कितना जोड़ेंगे, पाँच जोड़ेंगे तो दस आ जाएगा। बाद में दस से सत्रह कैसे हुआ, सात जोड़ा तो सत्रह हो गया, सत्रह से छब्बीस कैसे हुआ, ये प्लस का नाइन जोड़ दिया, बाद में आगे प्लस का ग्यारह जोड़ दिया और आगे प्लस का तेरह जोड़ दिया, यानी कि तीन पाँच सात नौ ग्यारह तेरह। अब आगे पंद्रह जोड़ेंगे तो पचास है, उसमें पंद्रह जोड़ोगे तो कितना आएगा, सिक्सटी फाइव आएगा, पैंसठ आ जाएगा। पैंसठ आपको कौन से ऑप्शन में दे रखा है, सेकंड ऑप्शन में दे रखा है। और ये जो लुप्त संख्या आएगी यहाँ पर, ये भी कितनी आएगी, सिक्सटी फाइव आएगी। जब अमन ने रवि के बारे में सना को कहा, अमन ने कहा रवि के बारे में, किससे कहा, सना को कहा, तो उसने कहा कि वो मेरी माँ के पति का बेटा है। कौन, रवि। तो अमन के लिए रवि कौन है, देखो यहाँ पर ये कौन है, अमन है, ये कौन है, रवि है। अब अमन है इसका मतलब ये लड़का है और रवि है ये भी क्या है, लड़का है। अमन ने रवि के बारे में कहा, क्या कहा कि वो मेरी माँ, यानी इसकी जो माँ होगी, ये नेगेटिव हो गई, इसकी माँ है, वो मेरी माँ के पति, इसका जो पति होगा, ठीक है, ये प्लस लग दिया, इसको रिप्रेजेंट कर दिया, ये इसका पति हो गया, और उसका बेटा, यानी ये इसका बेटा। ये कहने का मतलब ए और आर दोनों आपस में क्या है, भाई हैं। भाई है तभी तो वो उसकी माँ के पति का बेटा होगा, क्योंकि माँ का पति उसका खुद का पिता हो गया और उसी का बेटा है, इसका मतलब वो दोनों आपस में क्या है, भाई हैं। तो ए और आर दोनों आपस में भाई हैं, यानी कि अमन और रवि आपस में भाई हैं, इसलिए ऑप्शन सेकंड क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद आपको यहाँ इस वीडियो से कुछ ना कुछ नया ही जानने को मिला होगा, सीखने को मिला होगा, आपका जो रिवीजन है वो अच्छी तरीके से हो पा रहा है। तो इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। अच्छा लगा है तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ में शेयर कर देना ताकि उनको भी अपनी स्टडी के अंतर्गत बेनिफिट मिल सके। Thanks for listening, God bless you all.